हेलो फ्रेंड्स आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वारत है आज मैं लेकर आई हूँ बैंगन से बनी एक रैस्पी जो मैं अलग तरीके से बनाऊंगी जिसका नाम है दही बैंगन बहुत ही अच्छी रैस्पी है ये तो चलिए शुरू करते हैं बनाना तो शुरू क पहले हम इसके टॉप को निकालेंगे अब हम इनके स्लाइस करेंगे पतले पतले अगर किसी को दही पसंद नहीं है तो मैं उसके अलावा भी इसी के अंदर दूसरी रैस्पी बताऊंगी सभी को हम इस तरह से स्लाइस कर लेंगे गोल गोल इस तरह से सभी को स्लाइस में काट लिया है ये रहें अब मैं इसके अंदर आधा चम्मच नमक डालूंगी और इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे इसको हम अच्छी तरह से हातों से मिक्स कर लेंगे या इस तरह से आप भी कर सकते हैं तो इसे हम दो मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे फिर हम इनको फ्राइ करेंगे अब फ्राइ पैन को गैस के ऊपर रखेंगे गैस को अन कर देंगे और इसके अंदर तीन चम्मच तेल डालेंगे स्टेप आए स्टेप मैं आपको सभी चीज़े दिखाऊंगे दो मिनट हो गए हैं बैंगन को रखे हुए अब हम अपने बैंगन फ्राइ करेंगे फ्राइ पैन के अंदर मैंने तेल डाल दिया है बैंगन को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करेंगे अभी एक साइड से फ्राइ हो रहे हैं अब हम इसको पलर देंगे यह देखे इससे अंदर कितना अच्छा कलर आया है सभी बैंगन को हम इसी तरह से फ्राइ करेंगे अब हम इने निकाल लेंगे जब तक हमारे बैंगन स्राइ हो रहे हैं हम अपना मसाला त्यार करते हैं गैस को हम ओन कर देंगे स्राइपन के अंदर हम दो चम्मच तेल डालेंगे और उसको गरम होने देंगे अब इसके अंदर में मसाले डालूंगी धनिया और जीरा को मैंने भूलकर इसको खुर्श कर लिए एक चम्मच लाल विच एक चम्मच नमट एकचमच गरममसाला सभी को मैं इसके अंदर डाल दूंगी और इसको अच्छी तरह से भूलूंगी और अब इसके अंदर मैं आद座 ग्लास पानी डालूंगी आदर ग्लास पानी डालेंगे और हम इस मसाले को अच्छी तरह से पताएंगे वीडियो को आप पूरा देखें तभी आपके बैंगन अच्छे बनेंगे अभी ये मसाला पफ गया है थोड़ा सा और ठीक करूंगे मैं इसको स्टैप आए स्टैप आपको सारी चीज़े दिखाऊंगी मसाला में रभून गया है गैस को हम आफ कर देंगे बैंगन फ्राई होने के भी बहुत अच्छे कुच्छ आ रही है बैंगन देखे मैंने फ्राई कर लिये हैं और यह देखे इनका कलर कितना अच्छा आया है अच्छा आया को मिला नहीं तोरी मैंने यह दही ली है दही को मैंने फेट लिया है इसके अंदर मैं आधा चम्मर्च काली मिर्च का पाउडर डालूंगी दो हरी मिर्च खटी हुई एक टमाटर और एक प्याज सभी को हम अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर देंगे और एक चम्मर्च रमक भी डालूंगी अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे टमाटर और प्याज को आप बिल्कुल बारिक चॉप करें अब मैं उसके अंदर फोड़ा सा हरा धनिया डालूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स करूंगी अब हम एक सर्विंग बाउन लेंगे इसके अंदर सबसे पहले जो यह दही का मैंने मिक्षर बनाया है उसको डालेंगे एक चम्मच और जो यह बैंगन फ्राइ किया है उसको इस तरह से लगाएंगे एक के करके तो यह हमने यह मसाला बनाया है एक चम्मच लेंगे और उसके उपर इस तरह से फैला देंगे तो यह हमने यह मसाला बनाया है इसके उपर एक से डेड़ चम्मच दही डालेंगे इस तरह से और अपना जो बैंगन फ्राइ किया है उसको लगाएंगे बहुत ही टेस्टी लगता है यह वाला बैंगन अगर आप इस तरह से बनाएंगे फिर से हम इसके ऊपर दही डालेंगे बैंगन लगाने के बार सबसे पहले हम इसके ऊपर मसाला डालेंगे इस तरह से स्प्रेड कर देंगे उसको और फिर दही का मिक्ष्टर डाल देंगे अब इसे हम धरिये से गार्णिश करेंगे त्यार है मेरा दही बैंगन जो खाने में बहुत ही अच्छा लगता है अब मैं इसके दूसरी रेस्पी भी बताऊंगी इसी बैंगन को हम दूसरी तरह से सर्फ करेंगे फ्राई बैंगन को इस तरह से रखेंगे और जो मैंने यह मसाला बनाया है उसके उपर इस तरह से पैला देंगे और उपर से खरा बनाया डाल देंगे इस तरह से तो पेश है मसाले दार बैंगन और यह मेरा दही बैंगन अगर आपको मेरी रैस्पी पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब जरू करें मेरे चैनल को